Hi friends, welcome to Suvarna's recipes. तो आज हम कद्दू की बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी बनाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए फिर रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कटोरी कद्दू इस तरह से छोटे पीसेस बना करके लिए हैं और ये मैंने छिलके के साथ लिया है। अगर आप चाहो तो छिलके हटा सकते हो। और इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। और यहाँ पे आधी कटोरी मैंने चना दाल अच्छे से भिगो करके लिया है आधा घंटे। और यहाँ पर मैंने सूखा नारियल दो चम्मच लिया है, तिल एक चम्मच लिया है, आधा चम्मच जीरा लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए एक प्याज बारीक टुकड़े बना करके, एक टमाटर इसके भी टुकड़े बना लिए हैं, थोड़ा सा हरा धनिया और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। इसके अलावा हमें तेल चाहिए और इन सारे मसालों को अब हमें भुनना है। तो कढ़ाई में मैंने एक चम्मच तेल डाला है। तेल गरम हो जाने पर हमें ये प्याज को थोड़ा सा भुनना है, हल्का सा भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें लहसुन डालेंगे, इसे भी थोड़ा सा भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें ये सूखे मसाले डालेंगे, कोकोनट, तिल और जीरा। इसे भी हल्का सा भूनना है। गैस हमें थोड़ा सा कम रखना है। ये देखिए अच्छे से ये भून गया है। अब हम इसमें टमाटर और हरा धनिया डाल के इसे भी हल्का सा भूनेंगे। तो ये देखिए ये भी हल्का सा भून गया है। ये सारे मसाले अच्छे से भून गए हैं। तो अब मैं गैस बंद करती हूँ और इसे ठंडा करके लेती हूँ। ठंडा होने के बाद मिक्सी के जार में निकाला है। इसमें पानी डाल के बारीक पेस्ट बनानी है। तो ये पेस्ट हमारी तैयार है। तो अब हम सब्ज़ी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने उसी कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डाले हैं। तेल अच्छे से गर्म होने पर हमें राई और ज़ीरा डालना है आधा चम्मच, और चुटकी भर हींग डालनी है। अब हम जो हमने मसाला पीस लिया था उसे डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मसाला अच्छे से तेल छोड़ने लगेगा तब तक हमें इसे पकाना है। ये देखिए ये मसाला अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे, डेढ़ चम्मच मैं यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए ये सारे मसाले अच्छे से भून गए हैं। अब हम इसमें कद्दू डालेंगे और भीगी हुई चने की दाल डालेंगे और इसे भी हम अच्छे से मिलाएंगे।
ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी मैं यहाँ पे एक ग्लास डाल रही हूँ। आपको जितनी गाढ़ी या पतली ग्रेवी बनानी है उस हिसाब से आप पानी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो इसे भी हम अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। एक बार इसे मिलाएंगे और इसके ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और धीमी गैस पर हमें इसे आठ से दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। तो ये देखिए, मैंने इसे धीमी गैस पर दस मिनट के लिए पका लिया है। ढक्कन हटाते हैं। बहुत ही बढ़िया ये सब्ज़ी हमारी बनके तैयार है। अगर आपको पसंद हो तो आप यहाँ पे एक चम्मच गुड़ या चीनी डाल सकते हो। तो ये देखिए, बहुत ही बढ़िया मज़ेदार ये सब्ज़ी तैयार है और ये कद्दू भी अच्छे से पक गए हैं। तो ये सब्ज़ी आप रोटी, पराठा, नान, पूरी या चावल किसी के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो मैंने इसे सर्व कर दिया है। बहुत ही बढ़िया और टेस्टी हमारी ये सब्ज़ी बन के तैयार है। तो इसे ज़रूर एक बार ट्राई करना। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.